हेलो श्टुदेंट्स, विलकम टू माई क्लास, आप साभी का स्वागत है बच्चों मेरे सेशन में प्रिवियस क्लास में मैंने आपको थेरीज जो केमिकल बांडिंग किये वो सारी बता दी थी उसमें मैंने MOT आपको बता दिया था, VV थेरी बता दी थी, सिग्मा एंड पाइब ओन फॉर्मेशन, दैन विस्पर थेरी बताई थी, फॉर्मल चार्जे था, आई होप आप यह सब चीजे याद हैं, आपको याद हो कि बेसिकली इसमें जो हैं आपके क्वेशन साते हैं, MOT से, और हाइवी डाइशन से, मोस्ट टार्गेटेट जो क्वेशन होते हैं, इन से ही आते हैं, तो अगर इन टॉपिक्स को आपने बहुत अच्छे से कर लिया, तो डाफिनेटली यू कैन गेट माक्स, मिन्स अब दो को मिलेंगे, आपको तीन कोशन है, तो 12 माक्स मिलेंगे, मतलब नेगेटिव मार्किंग होने के चांसे बहुत कम होते हैं, चलो, स्टार्ट करते हैं, देखो किस टैप के निट एग्जामिनेशन के पैटर्न के जो कोशन साते हैं, लुक अट, लुक अट, लुक अट लुक जो कम्पेटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं, उसमें किस तरह से आते हैं, कोशन से एक बार समझ लें, बच्चों, कोशन से इन दा फॉर्मेशन ओप एंटू प्लस, ध्यान देना, एंटू प्लस, फ्रॉम एंटू, दा एलेक्ट्रॉन इस रिमूवड, यानि एंटू से अगर एंटू प्लस आपको बनाना है, तो जो वह एलेक्ट्रॉन होगा, वह किस और्बिटल से रिमूवड होगा, सिग्मा, पाई, सिग्मा स्टार या पाई स्टार, देखो ऐसे कोशनों का एप्रेज करने का सबसे बड़ा तरीका, अच्छा तरीका होता है, आपको पता पूरा अच्छे तरीके उपन कर लो, एंटू मतलब क्या, 14 इलेक्ट्रोन सिफटम है, बिल्कुल सर जी, 14 इलेक्ट्रोन सिफटम के लिए, जो ईलेक्ट्रोनिक कन्फिग्रेशन होता है, याद करो, मैंने क्या बताया था, सर जी, सिग्मा 1S, सिग्मा स्टार 1S, होता है क्य then sigma 2s, sigma star 2s, then pi 2px equal to pi 2py, then आता है आपका क्या, sigma 2pz, then क्या आता है, pi star 2px equal to pi star 2py, यही तो होता है, so on, यानि इदर से इदर जाके energy क्या और यह आपकी बर रही है, बहुत अच्छी बात है 14 electron system के लिए होता है, अगर मैं oxygen की बात करूँ, वो 2 and 2 की, 16 electron system की, तो उस जगह पर यहाँ पर क्या होता है, यह वाला change हो जाता है, यह pi वाले उपर चले जाते हैं, और sigma वाले क्या आते हैं, नीचे आ जाते हैं, और इन चीजों को क्यों होते हैं, ब्यात करो मैंने बताया था इसके लिए HOMO theory आती है, highest occupied molecular orbital theory और LOMO theory आती है, lowest occupied molecular orbital theory, क्यों होते हैं, इसी का बताता है ना बच्चों, CO plus का जो bond order होता है, वो exceptional होता है, जो मैंने technique बताई थी, उससे नहीं होता, क्योंकि इसमें occupied molecular interaction बदल जाता है तो खैर उनकी बात नहीं जाता हूँ, N2 14 electron system है, तो fill करना सुरू हो जाएगा, तो मैं लिखूंगा sigma 1s2, sigma star 1s2, sigma 2s2, sigma star 2s2, 1, 1, अब 2 and 2, कितने हो गए, भढ़ गए, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, 2, 12, बचे कितने 2, sigma 2pz, काम complete, अब N2 से N2 plus बना, कब बनेगा, जब ये electron एक कम हो जाएंगी, यही तो होगा बच्चा, यानि N2 plus में कितने electron system है, 13 electron system है, तो electron निकला कहां से, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, 2, 12, यानि, अब यहाँ पे 13 और 14 electron है, इस जगा पे, बिल्कुल, इस जगा पे रुको color कर देता हूँ, तक कि आपको थोज़ा समझ में आजाए, बिल्कुल, इस जगा पे आपका 14 electron system है, यानि 13 और 14 यही पे, यानि जो electron निकलेगा, इसी sigma से तो निकलेगा, तभी तो बन जाएगा, क्या, sigma 2pz1, N2 plus के case में, N2 plus के case में, पे 2 के जगा, एक electron होंगे, तो कहां से निकला, sigma orbital से, कहां से निकला, जल्दी बता दो, sigma से, तो इस question का answer क्या हो जाएगा, बच्चो, A option, क्या कोई problem बाली बात है, नहीं, इसको तो directly भी कर सकते हो, तुरंद करके, इतना लिखने की क्या जोरत होती है, simple सी पता, N2 system है, N2 14 एक electron system है, तो directly लोगे, कि यहाँ पे आके रुकेगी, sigma 2PZ पे, क्योंकि यह format है, और 2P, रहें, लास्ट एक टो निकला, कहां से, 2PZ से निकला, यानि, sigma से निकला, क्या कोई दिक्कत वाली बात है, तो question number one का जो option होगा, वो A option is the correct, अब मैं इसको रभ करता हूँ, बच्चो और बढ़ते हैं हम लोग next question की तरफ, next question है, question number two, question number two क्या है, देखो, in which of the following pairs of molecules, both the species are not likely to exist, कहता है, कि both the species are not likely to exist, याद करो, मैंने MOT में आपको बताया था, क्या बताया था, कि sir, आपने ये बताया था हमें, that is, अगर bond order, अगर आपके bond order की value zero हो जाए, या negative हो जाए, तो वो molecule exist नहीं करते, और जितना जादा bond order, stability क्या होगी, उतनी जादा, bond order कम, तो stability क्या हो जाती है, बच्चों, कम होने लगती है, क्या कोई दिक्कत वाली बात है, अब चेक करो, किसका bond order lowest है, और zero के अप्रोच में है, अगर मैं बात करूँ H2 plus की, तो बोलो hydrogen में कितने electron होते हैं, दो H2 में, एक hydrogen में एक electron होते हैं, तो H2 में कितने होंगे, दो electron plus की बात करूँ, तो only one electron system हो गया, तो इसके लिए electronic configuration क्या होगा, sigma 1s1, बिलकुल, अब इसका bond order बताओ, bond order is equal to 1 by 2, Nb minus Na, होता है क्या, Nb मतलब number of bonding electron, एक है, anti bonding कुछ भी नहीं है, तो bond order क्या हो जाएगा, one by two, यानि H2 plus का bond order आ गया, one by two, और अगर मैं बानू हिलियम two plus की चेक करूँ, two minus है ना, अच्छा, हिलियम के कितने electron होते हैं, हिलियम two के कितने होंगे, four electron, two minus मतलब दो और जादा, यानि six electron system है, क्या कोई दिक्कत वाली बात है, नहीं, तो इस case में bond order क्या हो जाएगा, one by two, Nb minus Na, या सर जी, बिलकुल, Nb minus Na, चलो, six electron system है, तो इसको कैसे fill करेंगे, जल्दी से बता दो, इसको fill करेंगे, सर, sigma 1s2, sigma star 1s2, sigma 2s2, sigma star 2s2, देखो, fill हो गया, क्या, 224, 26, जादा हो गया, यानि यहीं तक हम fill कर लेंगे, 224, 26, चलो, bonding electron कितने हैं, 2 और 24, star मतलब anti-bonding होते हैं, 1 by 2, 4 minus 2, क्या कोई दिक्कत वाली बात है, anti-bonding में 2 electron है, चलो, 4 minus 2 कितना हो जाएगा, 2, तो bond order कितना हो जाएगा, 1, देखो, इनके कोई fix bond order है, 0 नहीं है और negative नहीं है, तो ये वाला option तो आपका correct नहीं है, चलो, अब H2 minus की बात करूँ मैं, H2 minus और क्या बचा है, helium 2 plus, helium 2, 2 minus की तो मैंने बात करी ली, इसका bond order तो मैंने ढूंडी लिया है, 6 electron system है, तो इसका तो BO मैंने अभी just ढूंडा है, वो 1 है, क्या कोई problem बाली बात है, H2 minus में कितने electron है, hydrogen में 2 होते हैं, और 1 minus मतब 3 electron system है, तो इसका electronic configuration कैसे लिखेंगे, sigma 1 as 2, sigma star 1 as 1, यही तो हो जाएगा, चलो, तो अब इसका bond order कैसे ढूंडेंगे, bond order is equal to 1 by 2, nb minus na, चलो, अच्छी बात है, तो 1 by 2, nb क्या है, जल्दी बता दो, 2, na कितना है, 1, 2 minus 1, 1 होता है, 1 by 2 into 1, यानि 1 by 2, तो भईया, H2 minus का भी bond order 1 by 2, और H2 plus का bond order क्या हो जाएगा, आपका 1, तो इस case में bond order इनके fix है, तो यह भी option नहीं होगा, अब third वाले मैं इस तरह आ सकता हूं क्या, is it visible, चलो, अब मैं third option देख लूं, H22 plus की मैं बात करूं, और helium 2 की मैं बात करूं, अच्छा, H22 plus की मैं बात करूं, तो hydrogen में 2 electron होते हैं, मतब H2 की बात करूं, hydrogen में 1 electron, 2 hydrogen होते हैं, उसमें 2 electron, उसमें 2 निकल गए, तो number of electron इसमें क्या है, भईया, 0 है, तब 0 number of electron होगे, तो bond order भी अपने आप क्या हो जाएगा, 0 ही तो होगा, अगर helium 2 की बात करूं, तो भईया, इसमें total electron कितने होते हैं, 4, तो bond order का formula क्या हो जाएगा, सबको पता है, 1 by 2, NB minus N A, और इसको लिखते कैसे हैं, sigma 1 S2, sigma star 1 S2, चलो NB मतलम number of bonding electron कितने हैं, 2, और anti bonding कितने हैं, 2, 2 minus 2 क्या हो गया, 0, तो इस केस में इसका भी bond order 0, इसका भी, जब bond order 0 हो जाएग, तो वो molecule exist नहीं करता, तो case आपको समझ में आ चुका है, अगर ये वाला, अब H2 minus की बात करूं, तो मैंने बताया था, H2 minus का bond order अभी निका जाना नहीं है, जल्दी जल्दी आपको करना है, याद करो मैंने table बताया था, याद है, 2, 4, 6, 8, 10, वो वाला table यूद करना, अभी use करना है, यह तो मैंने अभी आपको explanation कर रहा हूं, इतना समय नहीं मिलता examination में, just hardly 1 minute रखो, और question को solve कर दो, मैंने सब की short technique बना रहे, बता कर दो, मैं आपका doubt को फिर clear कर दूँगा है न, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, चालो, अब मैं बात करता हूं, question number 3 पे, क्या है question number 3 देखो, the iron that is iso electronic with co, बहुत आसान है, क्या question है, iso electronic, क्या होता है, जल्दी बता दो तो iso electronic, सब को पता है, iso electronic, वो species होते हैं, जिसमें number of electron क्या होते हैं, same, iso electronic species, चलो, iso electronic species के लिए क्या होते हैं, same number of electrons, electrons बिलकुल क्या होते हैं, same होते हैं, क्या कोई problem वाली बात है, नहीं, अच्छा, अगर मैं CO की बात करूं, CO है ना, चलो, CO की अगर मैं बात करूँ, तो CO के कितने होते हैं, 6, oxygen के कितने होते हैं, 8, यानि यह 14 electron system है, तो बताओ, बाकी option में से किसके पास 14 electron है, अगर मैं बात करूँ, CN- की, तो C का कितना होता है, 6, N का कितना होता है, 7, और minus मतलब 1 electron, यानि CN- में 14 electron, तो यह option तो आ गय की, O2 में कितने होते है, 2 into 8 minus 1, यानि कितने electron हो गया, 15 electron system हो गया, अब मैं बात करूँ O2 minus की, O2 minus मतलब 2 into 8 plus 1, यानि क्या हो जाएगा 17 electron system, और N2 plus की मैं बात करूँ, तो N2 plus में होता है 2 into 7 minus 1, यानि 13 electron, तो बोलो किस में 14 electron बिल्कुल सेम है, CN minus में देखो, 14 electron सेम है, तो बिल्कुल मैं कह सकता हूँ कि question number 3 का जो answer होगा, वो A option है, am I right, yes sir, you are absolutely right, चलो मैं इसको रफ कर देता हूँ, बच्चों और आगे बढ़ जाते हैं हम लोग next question की तरफ, next question है, question number 4, क्या है question number 4, एक बर हम इसको देख लेते हैं, चलो, in all form, आपको बता कीटो और in all form totomers होते हैं, चलो, in all form contains the following, अच्छा, in all form क्या होता है, इस चीज़ को समझो बच्चों, जैसे मैंने लिख दिया CH3, COO, CH3, यह क्या है, acetone है, ketonic form है, ketones है, चलो, अब इस case में, अगर सफलिंग होती है, आपको पता है, पार्सलिट चार्ज आ जाएगा, यह bond यहाँ मूफ करेगा, और तो यहाँ पे जो होता है, वो तो मैकनीजम है, यह माइनस यहाँ पलस का साइन, तो in all form में क्या होता है, यह hydrogen जो होता है, वो आ जाता है, यह double bond यहाँ सिफ्ट हो जाता है, और यहाँ पे OH आ जाता है, तो in all, जैसे कैसे होता है, वो देखो, इसको हमने ऐसे लिख दिया, CS3, C double bond O, CH3, अब यह dynamic equilibrium में होता है, तो in all ऐसे होता है, CS3, C, OH and double bond CH2, इसके लिए resonating structure है, जो आप organic में पढ़ होगे, तो इसलिए मैं उस पर जादा समय बढ़ बाद नहीं किया, kit, ketone, in all, in मतलब double bond, all मतलब alcohol, चलो, अब पूचता है, कि in all form में कितने sigma bond होंगे, कितने pi bond होंगे, किनले, चलो, इसको open कर देता हूँ मैं, यह इस तरीके से लिख सकते हैं, 1, 2, 3, then C, OH and double bond, C, 1 and 1, 2, क्या कोई problem वाली बात है, कितने sigma bond है, जिनो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 sigma और 1 pi bond, double bond में 1 sigma और 1 pi होता है, तो count करके देखो, कौन सा option सही है, 9 sigma and 1 pi bond, loan pair of electron है, नहीं है, तो भाईया, answer हो जाएगा, 9 sigma, 1 pi bond and 2 loan pair, अच्छा, loan pair इस जगह पे हैं न, यह वाला, 2 loan pair of electron, क्या कोई problem वाली बात है, नहीं, यह वाला, इस जगह पे loan pair नहीं है, इस जगह पे तो loan pair है, तो इसको भी count कर लिया है, तो answer हो जाएगा, 9 sigma, 1 pi and 2 loan pair of electron, तो question number 4 का जो option है, that is the A option, चलो बच्चों, मैं इसको रब करता हूँ, और आगे बढ़ चलते हैं, next question की तरफ, जो next question है, वो क्या है, उस चीज़ को समझ लो, question number 5 की मैं बात करूँ, which one among the following does not have hydrogen bond, अच्छा, hydrogen bond किसके बीच में बनता है, सब को पता है, hydrogen bond बनता है, hydrogen और most electronegative atom के बीच में, most electronegative atom, like fluorine, nitrogen and oxygen, जैसे अगर मैं बात करूँ H-Up में, तो आपको पता है, यह H और दूसरे के H में, यह जो bond होता है, यही तो होता है, hydrogen bond पढ़ाया था आपको, बिलकुल, अगर मैं बात करूँ H2O में, तो hydrogen bonding होगी, अगर मैं बात करूँ NS3 में, hydrogen bonding होगी, अगर मैं बात करूँ C6H5OH में, फिनॉल की, इसमें भी hydrogen bonding होगी, अगर मैं बात करूँ CS3COOH की, तो hydrogen bonding होगी, क्या कोई problem बाले बात करूँ, अगर मैं लिखता हूँ SCL, तो इसमें क्या hydrogen bond होगा क्या नहीं होगा क्यूं? CL की भी electronegativity ज़्यादा ही होती है ठीक है लेकिन फिर भी CL, SCL मतलब CL और hydrogen इनके बीच में hydrogen bonding नहीं बनती ये क्यूं नहीं बनती? क्यूंकि CL का size जो होता है बड़ा होता है due to large size याद रखना nitrogen और chlorine की electronegativity almost same होती है nitrogen का size छोटा होने की बज़ा से ammonia में hydrogen bond होता है लेकिन CL का size बड़ा होने से SCL में hydrogen bond नहीं होता लेकिन यही CL अगर organic molecule में दिखे organic compound में अगर आपके component में दिखे तो याद रखना ये intra molecular hydrogen bond बना सकते हैं intra, intra नहीं intra, intra मैंने बताया था intra molecular H bond जो organic compound में होता है और बाकी इसमें ये सब क्या inter molecular है ये इसमें भी क्या होगा inter molecular होगा इसमें भी क्या होगा inter molecular लेकिन अगर इस तरीके से मैं लिख दूँ भाईया यहाँ OH लगा दूँ और यहाँ NO2 लगा दूँ तो भाईया इस जगह पे intra molecular ये N और H के साथ बन सकता है क्या कोई दिक्कत वाली बात है तो इस सारे cases में intra बनते हैं तो इसी जगह पे अगर chlorine हो तब तो intra molecular hydrogen bonding बन जाएंगे लेकिन otherwise due to large size chlorine और hydrogen के बीच में आपका hydrogen bond बनने के chances नहीं होते तो भाईया फिनॉल में भी बनेगा liquid में भी बनेगा water kiss में नहीं बनेगा SCL में तो question number 5 का जो answer है वो है D option क्या कोई problem बाली बात है नहीं ये सारी चीजे मैंने lectures के during आपको complete कर दी थी फिर भी मैं साथ साथ आपको थोड़ा सा explanation भी कर रहा हूँ चलो अगर मैं आगे बढ़ जाता हूँ next question की बात करूँ तो question number 6 में आ जाओ question number 6 क्या कहता है बच्चों देखो the CLCCL angle in 1,1,2,2 tetra-chloro-ethene and tetra-chloro-methane respectively अच्छा पहले तो 1,1,2,2 tetra-chloro-ethene बना लो tetra-chloro-ethene एक, दो, ओके 1,1,2,2 अच्छा ethene है यानि double bond है यानि ये chlorine है ये है 1,1,2,2 यही तो है tetra-chloro-ethene बहुत अच्छा और tetra-chloro-methane यानि CCL 4 बोलाएका ये CL, ये CL ये CL and ये CL ये तो बात है चलो अब इस पर habitation दून दो तो 1 sigma, 2 और 3 sigma ये वाला sigma है तो ये वाला क्या पाई 3 sigma bond है तो इस carbon में hybridization क्या SP2 इसमें भी 1 sigma, 1 sigma और 1 sigma 3 sigma है तो hybridization SP2 जब hybridization SP2 होता है तो सबको पता है bond angle कितने degree का होता है 120 degree का bond angle कितने degree का होता है 120 degree का होता है क्या कोई दिक्कत वाली बात है थोड़ा सा वेट कर जाओ, अब अगर इसमें मैं बात करूँ तो कितने सिगमा है, एक, दो, तीन और चार सिगमा, हाविडाइशन क्या होगा, SP3, जब हाविडाइशन SP3 है, तो आपको पता बॉर्ण एंगल किसके एकवल होता है, 109 डिगरी 28 मिनट के आसपास होता है, तो भ 120 और 109.5 डिगरी के आसपास, ठीक है, थोड़ा सा एंगल वेरी करेगा, क्योंकि यहाँ पर हाइडरोजन नहीं है, क्लोरीन है, क्लोरीन के एलेक्टो नेगेटिविटी हाइडरोजन से बहुत ज़ादा होती है, जिसके चलते थोड़ा सा एंगल वेरी करके 109.5 डिगरी हो है आपका A option, चलो बच्चो, अब मैं इसको रप कर देता हूँ, और आगे बढ़ चलते हैं, next question की तरफ, तो जो next question है, वो देखो, question number 7 है, क्या है, the geometry of H2S, यह तो बहुत आसान question है, और dipole moment, अच्छा पहले तो आपको H2S सबको पता है, H2S का normal hybridization, अगर ऐसे तो लिखते ह है, H2S का, यह तो हम जानते ही है, क्यों ऐसा होता है, क्योंकि sulfur के पास 2 electron pair, वेस पार थियोरी लग जाती है, जिसके सलते contraction हो जाता है, और अगर normal से हम hybridization दून देता है, X is equal to क्या होता, 1 by 2, valence electron sulfur का क्या होता, 6, monovalent atom कितने है, 2, तो भाईया, 6 plus 2, 8, 8, 1 by 2 into 8, यानी 4, X की लेकिन lone pair होने की बज़ा से, इसका angle क्या हो जाएगा, कम, यानी shape कैसा दिखेगा, angular दिखेगा, अब आपको पता है, lone pair है, यानी ये symmetrical structure तो नहीं है, symmetrical structure नहीं है, तो dipole moment कभी भी 0 नहीं हो सकता, तो hybridization SP3, वेस पार थियोरी में lone pair, lone pair repulsion जादा होने की बशे, angle थोरा decrease करेग इसलिए shape tetrahydle नहीं दिखे, क्या होगा, angular, जैसे water का bend shape होता है न, बिलकुल उसी तरीके से, angular होगा, और dipole moment 0 नहीं होगा, क्योंकि symmetrical structure नहीं है, तो क्या होगा, angular and non-0 dipole moment, क्या कोई problem बाली बात है, नहीं, तो question number 7 का जो option होगा, वो A, A is the correct option, am I right, yes sir, बिलकुल देख लो, जलते हैं, next question की तरफ, question number 8 की तरफ हम बर चलते हैं, क्या है question number 8 थोड़ा उसको भी हम समझते हैं, देखो, question number 8 में दिया हुआ है, which contains both polar and non-polar, आइनिक bond नहीं बोला है, बच्चो, polar and non-polar बोला है, अच्छा, बोल, अगर मैं बात करूँ, NH4Cl की, देखना, ध्यान से समझना NH4Cl की, तो ये NH4Cl कैसे होता है, NH4 plus and Cl minus, यही तो होता है, इसमें तो आइनिक bond है, बिल्कुल, अगर मैं बात करूँ, SCN की, तो ये बनता है, H plus और CN minus, इसमें भी आइनिक है, लेकिन non-polar तो है नहीं, बिल्कुल, अच्छा, अगर मैं बात करूँ, H2O2 का shape कैसा होता है, इ अब आपको मैं बात करूँ, यहाँ पर electronegativity difference है, तो इस पर delta plus और इस पर delta minus आएगा, अब इस पर भी delta plus और इस पर delta minus आएगा, तो यानि ये बाला जो है, आपका polar और ये बाला आपका polar, लेकिन ये दोनों देखो, जब same होते हैं, तो same के case में क्या आता है, non-polar आता है, तो H2O2 में polar भी है, और non-polar bond भी है, तो कौन सा answer हो जाएगा, जल्दी बत, SCN में समझ में आ गया ना बच्चो, SCN में non-polar वाले कोई chance नहीं है, सारे polar है, NH4 plus में भी, NH4 plus को कैसे लिखते हैं, ये H है, ये H है, और ये H है, और इस तरीके से जाता है H, और उपर लिखते ह है, plus, और ये CL minus, तो कहाँ पे है, non-polar character तो नहीं है, सब जगा fix dipole moment है, लेकिन यहाँ पे similar होने की बज़ा से, ये non-polar है, तो answer क्या हो जाएगा, H2O2, और अगर मैं CH4 की बात करूं, तो CH4 में net dipole moment क्या होता है, 0, यानि सारे क्या है, non-polar है, यानि polar इसमें नहीं है, non-pol है, तो answer strip और strip क्या हो जाएगा, H2O2, तो question number 8 का, जो answer होगा, वो हो जाएगा, C option, चलो बच्चो समझ में आ गया क्या, विल्कुल, question जादा tough नहीं होते, it's up to your knowledge, अच्छा, चलो अब थोड़ा सा मेरी बात समझो, next question की तरफ बनते क्या है, PCL5 exists and NCL5 does not, ये बहुत आपको पता है कि अगर मैं P का electronic configuration लिख देता हूँ, तो मैं क्या लिखता हूँ, KLM, 285, अगर nitrogen का मैं लिखता हूँ, तो मैं लिखता हूँ, K और L के case में, 2 और 5, क्या कोई problem वाली बात है, अब आपको पता है, K में जो सबसेल होते हैं, S, L में जो सबसेल होते हैं, S और P, अगर M की बात करूँ, तो इसमें होते हैं S, P और D, यानि phosphorus में vacant D orbital होते हैं, लेकिन nitrogen में vacant, क्योंकि last electron कहा जाता है, L cell में, L cell में D sub cell नहीं होते हैं, यानि N में जो होते हैं vacant D orbital नहीं होते हैं, या D sub cell नहीं होते हैं, जिसके चलते ये अपनी covalency को extend नहीं कर सकता, अगर covalency को extend नहीं कर सकता, तो NCl3 बन सकता है, लेकिन NCl5 बनने के chances नहीं होते हैं, लेकिन phosphorus में आपको पता है, last electron M cell में जाता हैं, और M में vacant D sub cell हैं, vacant D sub cell होने की बज़ा से, PCL5 अपनी covalency extend कर सकता है, इसलिए PCL3 भी बनता है, और PCL5 भी बनता है, इस चीच को हमेशा याद रखना, लेकिन आपको पता है, PCL5 को हीट करते हैं, गरम करेंगे तो बनेगा PCL3 प्लस CL2, ऐसा क्यों क्योंकि इसमें याद करो, सिद्बिक और सजडेन कंसर बताया था, सिंगलेट लिंके, दो क्लोरीन सिंगलेट लिंके से जूरे होते हैं, जो इसलिए गरम करने पे तूट जाते हैं, और बनता क्या है, इसलिए आप से बन जाएगा, अब आजाओ, नेक्ट कोशन, कोशन नमबर 10, ये तो बहुत आसान कोशन है, जीयोसी में आप पढ़ते हो, भाईया, दो तरह की चीज़ी होती है, एक होता है, फ्री रेडिकल, एक होता है, कार्बो केटाएन, और एक होता है, कार्बो एनाएन, अगर मैं CS3 की बात करूँ, तो हाइबिडाइशन अगर ढून लूँ, तो नॉर्मल केस में आजाओ, इडिजन के कितने होता है, 3-1, 6-3-9, क्या मैं सही बता रहा हूँ, कार्बन का वैलेंस एलेक्टरन लेते हैं, 4 लेते हैं, क्या कोई दिक्कत वाली बात है, कार्बन का वैलेंस एलेक्टरन क्या होता है, 4 होता है, तो 4-3, 7-1, कितने हो जाएंगे, 6, यानि हो जाएगा 3, X की value हो गई 3 तो हाइविडाइशन हो जाएगा SP2 अगर हाइविडाइशन SP2 है बच्चा तो वो कैसा दिखेगा triangular planner दिखेगा इसी तरह से तो दिखेगा तो H3 plus का CS3 plus का save क्या हो जाएगा बच्चो triangular planner हो जाएगा क्या कोई problem बाली बात है नहीं बहुत easy questions आते हैं ज्यादा tough नहीं आते अगर आपके theory पे अच्छी खासी hold है अच्छा खासा command है तो आप सारे questions बना सकते हो बट इस questions are not enough यह question इतने enough नहीं है आपको और भी जादा से जादा practice करनी पड़ेगी ebook में मैंने जो theories दी है उसको पढ़ो अगर कोई doubt हो तो direct आप मुझसे approach कर सकते हो during session भी मैंने बहुत सारे questions आपको कराए हैं बहुत सारी theories आपको बताई हैं उन theories को अगर आप step by step follow करो तो I think you can easily solve such kind of questions so बच्चों समय आ चुका है आपसे बिदा लेने का time has come to say bye bye thank you so much